हाई फ्रेंच इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ केसे आप बज़ाज फिंसर्ष से 25 लाग रुपे तक आप लोन ले सकते हों तो प्रेंट इस वीडियो को complete end तक देखना इस वीडियो में आपको पूरी apply करने की process दिखाने वला हूँ साथी प्रेंट्स यापर कैसे आपको apply करना है और आपको यहाँ पर क्या कितना interest देना पड़ेगा और आपको यहाँ पर क्या क्या document देना पड़ेगा सभी बाते इस वीडियो में आपको complete बताने वला हूँ और फ्रेंट्स यापर मैं आपको पूरा process complete online यहाँ पर apply करके दिखाने वला हूँ तो फ्रेंट्स अमागे अपनी mobile के screen पर जहाँ पर मैं आपको बज़ाज फिंसर्फ से 25 लाग रूपे का loan आपको कैसे लिया जाता है और फ्रेंट्स यहाँ पर आपको कैसे apply करना है पूरी detail है आपको मैं इस वीडियो में complete बताने वला हूँ तो फ्रेंट्स अमागे अपको बज़ाज फिंसर्फ से लोन लेना है तो फ्रेंट्स यहाँ पर आपको 25 लाग रूपे तक आपको लोन मिल जाता है इसके बाद में मैं आपको यहाँ पर apply करके भी दिखाऊंगा तो फ्रेंट्स यहाँ पर मैं clearly बतायता हूँ यहाँ पर सबसे पहले हम बात करेंगी कि यहाँ पर आपको क्या क्या document required रहेंगे और आपको लोन कितनी मिनिट में आपका अंदर मिल जाएगा तो फ्रेंट्स य अंदर आपके bank account में यह पेसे भी डाल दिया जाते हैं यहाँ से अगर आपका लोन यहाँ पर अपर अप्रूल हो जाता है तो ठीक है same day में यहाँ पर इसके बाद में लिखाऊ वह 45% lower EMI with flexi personal loan pay interest only EMI and reduce your monthly installment ठीक में यहाँ पर यह चीज़ समझे तो इसके बाद में 60 month to repay your loan याँ आपको 60 महीने मिलेंगे आपको 10 महीने मिलेंगे आपको टेनर मिलेगा 60 महीने का उसमें आपको EMI में payment करना है इस loan का अपने नीचे कदर कलते हैं यहाँ पर अब मैं आपको यहाँ पर बताया तो फ्रेंस आप यहाँ पर eligible कब होंगे यहाँ पर loan लेने लिए आपको क यहाँ पर निचे कदर जाना है अब यहाँ पर देखिए आप निचे कदर personal loan eligibility criteria ठीके इसके लिए criteria क्या है यह भी मैं आपको यहाँ पर बतायता हूं इसके बाद में यहाँ पर मैं आपको आगे बताऊं तो प्रेंस आपकी एज जो होनी चाहिए 27 साल के बीच में होनी चाह चाहिए ठीक है आप यहाँ पर देखते हैं working at an MNC public or private company इसके बाद में आपका civil score जो होना चाहिए 750 और उससे उपर होना चाहिए ठीक है 750 होगा तो भी चलेगा 750 होपर होगा तो काफी बेश्ट है इसके बाद में monthly salary यानि का अगर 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 आप जोब करते हो तो आपको monthly salary मिलते होगी salary आपकी 22,000 होने चाहिए ठीक है based on your city of resident ठीक है यहाँ पर 22,000 salary दी हुई अप प्रेंस यहाँ पर मैं आपको बता चार्ज यहाँ पर नहीं लगेगा इससा कुछ दिया हुआ है इसके बाद में eligibility यहाँ पर मैंने आपको बता दिया किया आपको क्या कि eligibility लगेगी आपको यहाँ पर लोन लेने के लिए आपकी इंडियर होने चाहिए ठीक है आपकी salary यहाँ पर आपकी sitting अनुसार यहाँ पर description में दे दूँगा वहाँ से आप apply कर सकते हो जैसे आप apply नहीं ओपर क्लिक करोगे आपके सामने कुछ नया page open हो जाएगा यहाँ पर आपको personal detail fill up करने पड़ेगी यहाँ पर जो भी आपका नाम है pain card में दिया हुआ और आम आपको इस वाले box में इंटर करना है अगर Mr, Mr WOMAN Яश जो भी है आ यह से सेलेक्ट करोगे इसके बाद मैं last नाम जो भी आपको pain card में है जो भी आपकी जाती है वह यहाँ पर इंटर करना है इसके बाद मैं आपको CT सेलेक्ट करनी है जो भाहत के CT सेलेक्ट करोगे इसके बाद में आपको अपना मोबाइल नंबर इंटर करना है मोबाइल नंबर इंटर करना है और यहां पर गेट पर आपको क्लिक कर देना है अपने आपने जो भी मोबाइल नंबर इंटर करना है देन सब्मीट पर क्लिक कर देना है इसके बाद में आपको परड़ोर अभर ने लिए ओड यहाँ पर अबश्य कोंतिक खोंटिक करने हैं खोंद में हमें ब्रुप्र को रिप मंचाजी मिल्टृक्थ कीमें लिए है आपको अबसक्वार्य और अरभा पर प्रड़कर को ऐंब्सक्ऊर्स और नमज कोड़ थो आयाक सशनल एड डालना है जो आपका रिज़ आपको एंटर सरुप्रिटर पर आपको क्लिक कर दे रहा है कि यहां पर कुछ एपलिकेशन इस तरह से आपके सामिन लोट सोगी बाद में को उपन हो जाएगा तो पर मुझे pre approved personal loan मिला है जो फ्रेंट यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर मुझे जो मिला है वो मिला है दो लाख बेज़ार रुपे रेडी फॉर यू यहाँ पर लिखा हो pre approved personal loan Rx 2 लाख बेज़ार इस रेडी फॉर यू ठीक पर अब यहाँ पर आपको अबर स्लिक्स करते हैं इसके बाद में जितने भी महीने करोगे यहां पर आपको क्या करना है नचे कर आब कुछ इसतार का पे आजाएगा यहां पर जो पि ऑप की यह मंज़ें बनार की बंड़ेगी वह यहांप आ जाएगी थDies और यहाँ पर आप देखिए एक clear नीचे पूरा आपके सामने यह पूरा यहाँ पर आजएगा peace and charge applicable ठीके complete आजएगा अब यहाँ पर आपको apply ने उपर क्लिक कर देना है अब यहाँ पर आपको submit your employment information में यहाँ पर आप जो भी जिस भी office में वर्क करते हुए यहाँ की आपको email आड़ी यहाँ पर इंटर करनी है ठीक है प्रेंट्स यहाँ पर आप email इडी इंटर करोगे ठीक है इंटर करने के बाद में प्रेंट्स आपको आपर यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना होगा ठीक है इसके बाद आपनी हाइस्ट क्वालिफिकेशन सेलेक्ट करना होगा इसके बाद आपना इस्टिटूशन सेलेक्ट करना होगा current working experience आप कितने सालों से work कर रहे हो वो total work experience कितना है ठीक है आपने कितना है यहाँ पर total work किया है वो आप पर इंटर करना है इसके बाद आपको अपना office location pin code यहाँ पर इंटर करना होगा इसके बाद आपको work phone number यानि आप जहाँ पर काम करता हो इसके बाद अपना area और locality यहाँ पर select करोगी bank name ठीक है अगर आपका other bank के इंटर नहीं मिल रहा है तो friends यहाँ पर आपको other bank पर click कर देना है application आपके सामने कुछ इस तरह से proceed होगी और friends आपकी application यहाँ पर successful हो जाएगी यहाँ पर आजएगा your application has been submitted reference ID आपको दे दी जाएगी reference ID को वो copy करके रख लेना है इसके बाद यहाँ पर निचली लिख होए please keep us the reference ID handy for future ठीके यहाँ पर इसके बाद निचली लिख होए और representative will contact you shortly यानि कि इनकी तरप से आपको call किया जाएगा आपको wait करना है ठीके और आपको reference ID आपके पास संभाल के रख लेनी है ठीके आप copy कर सकते हो screenshot ले सकते हो जो भी आपको करना है अब friends यहाँ पर आपको यहाँ पर loan application submit होगी यह successful ही अब आपको यहाँ पर आपको call आएगा इनकी तरप से आपको बात कर ले दी और आपको यहाँ पर loan बिल जाएगा अगर आप eligible होंगे तो तो friends वीडियो के साला का comment करें जूरू बता है